हेलो फ्रेंड्स, मेरा नया चैनल जिसका नाम है ek sabak, उसमें आपका स्वागत है। हम कितना भी कह लें कि लड़की लड़के में कोई फ़र्क नहीं है, लड़कियाँ लड़कों के बराबर हैं, लेकिन यह पूरा सच नहीं है। आज भी लड़की को हम अकेले रात में अंधेरे में जाने नहीं दे सकते। आज भी लड़की सुनसान जगह से निकलती है तो हमें डर, तो उससे डर लगता है। आज भी किसी भी लड़की के साथ उससे अकेला नहीं भेज सकते और लड़की को शादी करके दूसरे के घर भेजना ही पड़ता है। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए अगर हम शुरू से ही बेटी की परवरिश में कुछ बातों का ध्यान दें तो आपको उसकी शिकायत तो कभी सुनने का मौका नहीं मिलेगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपकी बेटियाँ हैं और आप पास बेटा भी है तो दोनों में कभी भेदभाव ना करें। अगर आप भेदभाव करेंगे तो आपकी बिटिया का आत्मविश्वास कम हो जाएगा। और सबसे पहले तो उससे मैं यही कहूँगी कि अच्छे से अच्छे स्कूल में डालें, क्योंकि लड़कियों के लिए तो पढ़ाई सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तीसरा, अगर आपके आगे वो जवाब देने लगी है तो उससे वहीं डांट दें। उसकी हर इच्छा मुंह से निकलते ही पूरी ना करें। अगर सच में आपके लिए वह इच्छा पूरी करनी मुश्किल है तो साफ वहीं पर ही मना कर दें। अगर आप उसकी खुशी के लिए कोई इच्छा पूरी करना भी चाहते हैं तो उसे एहसास कराएं कि आपने पैसों का इंतजाम कैसे किया है, आपने अपनी कौन सी इच्छा मारी है, कौन से बेटे का इच्छा को पूरी नहीं होके आपने उसकी इच्छा पूरी की है। अगर वह हर किसी चीज़ को पाने की जिद करती है तो उसे वहीं डांट दें। हर जिद पूरी नहीं हो सकती, उसे समझाएं। अगर वह ऊंची आवाज़ में बोलती है तो उसे सिखाएं कि धीरे बोल, मैं कहीं दूर नहीं खड़ी हूँ, आराम से बात कर। अगर वह तेरह चौदह साल की उम्र की भी हो जाती है तो उसकी उम्र के हिसाब से आपको जो भी थोड़ा बहुत घर का काम लगता है उसे धीरे धीरे उसकी घर के काम में उसकी मदद लें। वह किससे बात करती है, उसकी कौन सी फ्रेंड्स हैं, उनका नंबर आप ज़रूर रखें। अगर वह बात बात पर रोने लगती है तो उससे जिन लोगों को वो जानती है उसका उदाहरण देकर उससे किस्से सुनाएं ताकि वह स्ट्रांग बने। अगर वह फिजूल खर्च करने लग गई है तो उसे डांटें। पैसा कैसे मुश्किल से कमाया जाता है उसे एहसास कराएं, उसे समझाएं।
कोई भी बड़ा अगर उससे गलती बताता है तो उसे समझाएँ कि वह उसे सुने। अगर सॉरी नहीं भी बोलना चाहती तो कोई बात नहीं, पर चुपचाप उनकी बात को सुने और बाद में सोचे कि वो क्या बोल रहे थे, मेरी गलती कहाँ हुई। उसे समझाएँ कि जो बड़े होते हैं उन्हें हमसे ज़्यादा समझ होती है। कोई हमें बड़ा वैसे भी हमें समझाने लग जाता है, हमसे कोई भी बड़ा होता है तो वो हमें हमारी को कम सुन छोटा समझ के हमें समझाना शुरू कर देता है, तो हमें चुपचाप उनकी बात को सुनना है। अगर वह खाना खाते समय आवाज़ करती है तो उसे समझाएँ कि ऐसे आवाज़ करना बहुत बुरा लगता है। कहीं हम पार्टी में जाते हैं, किसी के घर जाते हैं तो बहुत बुरा लगता है। खाना खाने के बाद अपने झूठे बर्तन किचन में रखने की आदत उसको डालें। वह मोबाइल पर अगर कुछ ना कुछ देखती रहती है तो उस पर नज़र रखें कि वह कौन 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 सी वीडियो देखती है, क्योंकि आजकल तो वीडियो पर सब कुछ है। और अगर आपकी बिटिया बड़ी हो रही है और आपको लगता है कि उसने ससुराल जाना है, वो तो हर किसी को जाना ही है, लेकिन आप यह बात उसके मुंह पर नहीं कहें कि सुधर जा, तमीज़ सीख ले, अब तो किसी दूसरे घर जाना है। ऐसी बात कभी भी उसे भूल कर भी ना कहें। उससे यह महसूस ना करने दें कि उसकी ब्याह वह थोड़े दिनों के लिए इस घर में ही है, या शायद तक इस घर में है, या उसका ये घर नहीं है। उससे ऐसा एहसास ना होने दें। मैं पूरी उम्मीद करती हूँ कि अगर इन बातों को फॉलो करेंगे तो कम से कम पंद्रह सोलह सत्रह साल तक की उम्र तक ही उसकी इतनी नींव पक्की हो जाएगी कि आपको कहीं भी, वो स्कूल भी जाती है, यहाँ तक कि बड़ी भी होती रहती है, किसी घर भी जाती है, तो आपकी शिकायत सुनने का मौका नहीं मिलेगा। Thanks for watching. और आपको कहूँगी कि इसे सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो चल रही है, इसके नीचे सब्सक्राइब लिखा हुआ आ रहा है, उसे सब्सक्राइब से दबाएं और साथ में घंटी का बेल बटन आ जाएगा, उसे भी दबाएं ताकि आपको जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपको देखने को मिले। Thank you.